हेलो फ्रेंड्स एंड वेल्कम तो माई चैनल आज के इस वीडियो में हम करेंगे लेस्टों 6 ले इन्वार्मेंट हमारी इडिस बुक 3 चल रही है क्लास 8 हम पढ़ रहे हैं और पार्ट वन हम अल्रेडी कंप्लीट कर चुके हैं जिसमें मैंने आपको ट्रांसलेशन बता दी और पूरा चैप्टर का एक्स्प्लिनेशन आपको दे दिया था एक्सेसाइस भी सौर्व हम कर चुके हैं अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो जल्दी से चैनल के प्लेलिस्ट में जाईए चेक कीजिए और उसो देख लीजिए आज के इस वीडियो में हम है और पार्ट आ Так अ किया मतलब होता है जल्दी से परिमेंबगर लेकिन हम क्या करते है IS को कुद करते हैं इस चैप्टर में हमारे पास अध जो बwend É एक है लुक्क प्रपोसिशिशान जार अडिस और दूसरा एक्स सिस नाउट तो डोनों को अलग diverse study करने वाले हैं और दोनों को अलग अलग मतलब उने वाला है मेरा मतलब है कि इसमें आरति का मतलब सबसे पहले सेकेंड वाले में इसका मतलब आदा तो वो वो डूरीवंदार लूइन ediyorum पहले प्रेपोजिशन्ग dvrb為什麼 इसमें सिरफ इसका under हो गया, in हो गया, for हो गया, out हो गया, right हो गया, left हो गया, near, far, ये सारी चीज़े क्या है, prepositions ये, अब इनको French में क्या बोलते हैं, ये आपको याद करना है, और कुछ इनके opposites दी हो ये हैं, page number 68 पे आपके, एक तो इन opposites को आपको याद करना है, जैसे प्लस इनके मीनिंग्स भी याद होने चाहिए अब आपको ऑपोजिट्स तो बुक के अंदर दियो हैं लेकिन इनके मीनिंग्स कहां से लेंगे आप मीनिंग्स के लिए आपको refer करना पड़ेगा मेरा PDF मैंने इसके सारे मीनिंग्स की एक PDF बना दिये इसके भी और अडवर्ब्स के भी आपके राइट साइड में यहां पे पुक में आप देखेंगे तो एडवर्ब्स भी दियो हैं एडवर्ब्स के एस एक बॉक्स बना हुआ है वो सेरा फ्रेंच में लिखे हुए हैं उनके English में में उसमें टाइब टाइब एक टेबल बना बनाया आपको एक PDF में डालके दे दिया है जिसे आप Link जो डिस्क्रिप्शन में दिया है वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं PDF को और वहां से आप इसको लर्न कर सकते हैं एक ट्रिक जहां आप में जो बताना चाहूंगा जो आप मेरे चैनल पर आकर सीख रही है तो आप ऐसे भी लर्न कर सकते थे कि इसको याद करने के बाद आपने क्या गरना है अपनी एक pencil या pen उठाना है जो भी आप बुक में जिससे भी लिखना प्रैफर करते हैं और उसके बाद यहां पर जैसे मालो यहां लिखा है सूर और सूस अब सूर का आपको मतलब पता चल गया on है तो आपने यहीं पे side में bracket बना के लिख लेना on और सूस under यह आपने देख के नहीं लिखने यह आपने brackets में अपने test की form में लिख देना है learn किया लिख दिया learn किया एक line फिर लिख दी फिर इसके बाद यह लिखने के बाद आप क्या करोगे उसको PDF में से चक करोगे यह होगे आपका self assessment test इससे आपको याद भी हो जाएगा और लिख के याद किया होगा भूल ही नहीं सकते आप सबसे पहली बात तो और मैं तो सारी चीज लिख की करवाता हूं जिसको भी पढ़ात और ऐसी आप adverbs का करेंगे adverbs के भी आप brackets में या फिर equal to डाल के कहीं पर लिख लेंगे जहां पे भी आपको जैसे भी suitable लगे वैसे आप लिख लो कि अगली बार आपको PDF ना खोल ली पड़े सीधा बुक में आप learn कर लो book में सी फिर हमारा next topic है expressions of negation lay expression of the negation अब इसमें क्या इसमें दो चीज़े हैं एक तो समझने वाली चीज़े एक learn करने वाली चीज़े learn क्या करने आपको इनके meanings याद करने पड़ेंगे जैसे यहाँ पर एक expression है calculus का आपको मतलब भी नहीं पता जब की something होता है कुछ या फिर nothing को क्या कहते है रिया कहते है तो तब तक आप इनको यूज ही नहीं कर सकते हो या फिर कहीं पर यूज हुए होंगे तो आपको पता ही नहीं लगेगा इनका meaning क्या है तो इनके कैसे यूज करना यह आपको समझने है लेकिन इनका मतलब आपको पहले से पतो होना चाहिए अब मालो समझने के लिए आपको सबसे पहले क्या formula वो कुछ भी हो सकता जैसे यहाँ पे example में त्यू लगा दिया प्लस इसके बाद क्या करोगे वर्ब को conjugated form में आप लिखोगे जैसे त्यू के साथ monge तो monge में es पूरा infinitive form में नहीं लिखना है जैसा कि हम पिछले chapter में future simple में लिख रहे थे यहाँ आपका expression of negation इसी को जब negative में मतलना होगा प्लस आगे क्या expression तो formula क्या आगया formula क्या है हमारा यहाँ पर मैं formula लिखना हो for formula क्या है plus verb in conjugated form plus expression यह आपको याद हो गया तो कोई भी गलत नहीं होगा इसका है अगला जैसे दिरख है calca तो क्या हो जाएगा यहाँ पर to monge calca अगला दिरख है calca part क्या हो जाएगा to monge calca part वो क्या होता है somewhere फिर क्या है toujours तुजूर बदला always every time वो उसमें के example दिया है तुजूरा लियर अब इसके यह नहीं है कि something के बाद कुछ आई नहीं सकता और नहीं सिरफ verb के बाद लगना चाहिए expression और उससे verb के बाद expression आना चाहिए expression से पहले verb आना चाहिए इतना आपको याद रखना पड़ेगा इसके बाद जो मर्ज लिख़ो sentence में यह जितना मर्ज लंबा sentence बना दो इसके कोई limitation नहीं है ऐसे ही अब इसको अगर negative में change करना है तो क्या हो जाएगा त्यू कत्यू बन जाएगा त्यू कत्यू रह जाएगा Verb से पहले यह क्या हमारा Verb है Verb यह इससे पहले हम add करेंगे No जैसे हम पहले अएड करते है उसके बाद ada got is verb आगया और इसके बाद हम add करेंगे PAA जैसे हम पहले करते हैं फिर आपको एक चीज जो याद करनी है सबसे ज्यादा अच्छे से something यह है, तो nothing को क्या कहते है अब यहाँ पर आप यह नहीं लिखोगे कि you do not eat something, यह आएगा you eat nothing, तुम कुछ खाते हो, इसको negative में कैसे बतलोगा है, तुम कुछ नहीं खाते हो, अब कुछ नहीं खाते हो, कुछ नहीं, यह जो कुछ नहीं phrase है, expression है, इसको French में क्या बोलते हैं यह तो आपको याद करना बढ़ेगा ना इसमें मैं नहीं समझा सकता समझाने वारा रोल क्या है कि कहां पर लगाना है यह यहां पर लगाना है कि यहां पर लगाना है कि यहां पर लगाना है कि यहां पर लगाना है वो मैं बता सकता हूं और वो मैंने बताया, कि क्या करना है, पहले आपने अपने ये लगा देना है, यह तू, इल, नू, वू, फिर उसके बाद वर्ब, फिर उसके बाद एक्सपेशन, समझ में आ गया, अब आपका इस वीडियो के बाद क्या काम बचता है, कि आपने इसन के सारे मीनिंग्स याद कर क्लिकने है, इसके बाद आपका ये टॉपिक खतम हो जाएगा, नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे डिस्कस, बैक एक्सराइज, बैक एक्सराइज में हमारे पास कुछ क्वेशन होंगे, वहाँ पर इन एक्स्पेशन को कैसे यूज करना है, वो मैं आपको सारे क्वेशन को समझाऊंगा, और उसके आंसर्स की सोलूशन की पीडियाफ, नेक्स्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, हमारे पास कुल, कितने क्वेशन हैं आप पर, 7 questions है हमारे पास, और कुछ बीच में से ऐसे भी होते हैं, आपने देखा ये पिछले chapters था, कि उसमें से 3-4 तो वैसी बकवास ही होते हैं, वो कट जाते हैं, ठीक है, उसके बाद हम थोड़ा सा coin cultural पढ़ लेंगे, chapter खदम, चलो ये वीडियो इसी के साथ कदम करते हैं, छोट तो इस चैनल को, इस वीडियो को ज्यादा से जदा अपने friends के साथ share करो, अपने family में share करो, जो भी friends सीखना चाते हैं, उनके साथ share करो, और मेरे चैनल को subscribe करो, वीडियो को like करो, thank you